इंटरनेट मतलब Google Chrome क्या तुम भी ये सुन सुन के पक शुकियों? अगर हाँ, तो कुछ ऐसे धाकड ब्राउजर लाए हो में जो कि फंक्शनालिटी और फीचर्स में तो है ही है गोल्ड रॉम से बेटर बट प्राइविसी और सिक्यूर्टी में भी उसे बेटर है अरे, क्या समझे, Microsoft Edge? ये सब तो सभी को पता ऐसे धमाकेदार ब्राउजर जो कैरेंटीट तुमने नहीं सुने तो पहले बाइदान पर है Opera GX अब कोई ब्राउजर अपने आपको गेमिंग ब्राउजर बोले तो भाई गिमिकी तो साउंड करता है तुम्हें पता है गेमिंग मतलब RGB, RGB तो यार मेरा विश्वास सा उड़ गया था इससे लेकिन मैंने इसको टेस्ट किया तो भाई खुष से ही सबसे बड़ा और सबसे पहला फीचर है रिसोर्स लिमिटर जाने कि ब्राउजर कितनी रिसोर्स लेगा यह तुम सेट कर सकते हो तो अगर तुम लोग PUBG या गेम खेलते हो कंप्यूटर में और तुम्हें पता है कि अगला ब्राउजर तुम लोग के लिए तो नाम है लिब्रा वुल्फ और हां यह फायर फॉक्स मॉजिला वाला नहीं है ठीक है अल्दो सेम ही लगते हैं बढ़ भाई इस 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 वर्डेंड वर्जन है तुम्हारा फायर फॉक्स का यानि कि इसकी सेटिंग कुछ ऐसे ट्वीक करी गई है कि यहां पर प्रिविसी तुम्हारी दी फोर्मॉस्ट चीज दिमाग में है उनकी परला बहुत सारे फिशे से एक ब्राउजर दूसरे ब्राउजर की कुकी रीड नी कर सकता इसका काम मैं तुम्हें बताता हूँ अब यहां पर इसकी वज़े से यह सब तो नहीं होगा उसके अलावा यूरे ट्रैकिन जब भी तुम किसी यूरे पर क्लिक करते हो तो बहुत बड़ा आगे जिबरिश ड़ा हुआ होता है वेल एक्चुली वो तुम्हें ट्रैक करने के लिए होता है तो भाई इसमें एक smart AI algorithm है जो कि उसे automatically हटा देती है तो वो भी एक बहुत बड़ा बात है और बहुत साही चीज़े है टेलीमेट्री रडा, DRM का सपोर्ट नहीं करता है और बहुत सारी वेबसाइट जो कि तुम्हारी हिस्टरी ट्रैक करती है उसको भी सपोर्ट नहीं करता ये इन फाक्ट इसमें एक anti-finger printing टेक्नोलजी जो कि लगपग लगपग तुम्हारा टॉर ब्राउसर की तरह काम करती है प्राइविसी तुम्हारी बहुत अच्छे से हैंडल करता है मगर यह मासोच नहीं परफेक्ट है भाई इतनी प्राइविसी हट राख के इसने कि कुछ वेबसाइट नहीं चलेंगी जैसे नेट्प्लिक्स उसको DRM की नीड होती है तो भाई वो तुम्हाई रीड तो करेगा ही करेगा तो मेरी मानो नोगर और फिर फिर बैंक ट्रांग्शं से के लिए इसको उभलो और तुम्हारे एंक्रेंटेइन मेंट के लिए तुम नॉमल क्रों भी उज कर सकते हो बागी अगर तुम हाई-टेक गेमर भी नहीं और तुम हाई-टेक प्रविसी वाले इंसान भी रही हो और तुम ठोड address bar थोड़ा सा बड़ा लग रहा है तो भाई इसको छोटा कर दो मतलब UI के मामले में विवाल्दी इस दा बेस्ट बटन का कलर अच्छा नहीं लग रहा है, तो मैं अनके कुफ ज्यादा लग रहे है थो हर तरीगें सोट्म कर सकते को है कि अगर तुम में चाहिए तो इसको एत्वाज कर सकते हो हैं तो भाई बहुत ही साई solution ungoogled chrome सुनने में बादा आ रहा है ना देखो ये कुछ नहीं है तुमारे chrome के अंदर ना बहुत सारी google की services और बहुत साई चीजी होती है तो इसने क्या करा एक google chrome को उठाया उसमें से जो जो चीज google की थी सब को हटा दिया जहाँ जहाँ चीज से google read कर सकता है सुब चीजे हटा दी और अब जो बचता है वो है chrome ungoogled वाला तो भाई इसको try करो इसका मतला भी ये निये google चलता नहीं है ये gmail नहीं चलता सब चलता है website पर जाओ लेकिन backend पर कुछ नहीं चलता है ऐसा कुछ नहीं है कि google तुमारी चीजे रीड कर लेगा अपने आपी इसका थोड़ा बहुत ड्रॉबैक भी है जैसे कि आज कल तुम देख रहे हैं कि google ना suggest password करता है या फिर तुमारी password store भी करता है या वो functionality नहीं है क्योंकि उसके लिए sign up करना पड़ेगा वो backend पर चलता है तो हाँ थोड़े से pros and cons तुमें हर browser में मिल जाएंगी मगर इसका फाइदा ही है google को तुमारी backend activities का कोई idea नहीं है तुमारी age group क्या है तुम कितने बज़े से कितने बज़े तक login करते हो ठीक है कौन सा तुमारे पास operating system में यह सब नहीं पता क्योंकि उस ब्राउजर ही नहीं है यह कुछ भी backend में google को नहीं बेशता until unless तुम website पर जाके explicitly लिख करा और तुमें शायद पता नहीं होगा अभी recently तनमे भट का यूट्यूब चैनल है न